अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपसे Tortilla wraps की रेसिपी शेयर करूंगी। तो चलिए देख लेते हैं कि इन रैप्स को बनाने के लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे चेडर चीज़ के छः स्लाइसेस हमें चाहिए होंगे और कुछ स्लाइसेस हमें टोमेटो के चाहिए होंगे और इसी तरह से कुछ स्लाइसेस हमें कुकम्बर के चाहिए होंगे। कुकम्बर और टोमेटो के स्लाइसेस आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक ले सकते हैं। रैप्स को बिल्ड करने के लिए कुछ सैलड लीव्स हमें चाहिए होंगे और वन थर्ड कप के जितनी टोमेटो केचप हमें चाहिए होगी और वन थर्ड कप ही के जितनी हमें चाहिए होगी मायोनीज़ क्रीम। मायोनीज़ क्रीम बनाने के लिए आपको चाहिए होगा थ्री टेबल स्पून के जितनी फ्रेश क्रीम और थ्री टेबल स्पून ही के जितनी हमें चाहिए होगी मायोनीज़। इन दोनों को मिक्स करते हुए इसमें आप हाफ़ टी स्पून लेमन जूस और half teaspoon powdered sugar add कीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये मायोनीज़ क्रीम आपकी तैयार हो जाएगी। बहुत ही यमी लगती है ये सैंडविचेस में और रैप्स में। तो चूँकि हम shami kabab Tortilla wraps बना रहे हैं तो उसके लिए कुछ शामी कबाब हमें चाहिए होंगे, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। सिक्स वाइट Tortilla wraps हमें चाहिए होंगे। मैं यहाँ पे स्टोर बॉट टॉर्टिलाज यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो आप घर की बनी हुई रोटी भी इन रैप्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आइए रैप को बिल्ड करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक Tortilla wrap मैंने ले ली है और सबसे पहले हम इस पर मायोनीज़ क्रीम लगा देंगे। आप अपनी पसंद के मुताबिक कम ज़्यादा लगा सकते हैं। तो ये लगा दिए और अभी इसके ऊपर सैलेड लीफ रख देंगे। तो चलिए सैलेड लीफ मैंने रख दी है इसके ऊपर और चीज़ का स्लाइस इस पर रख देंगे। तो चीज़ का स्लाइस इसके ऊपर रख देते हैं इस तरह से और अभी इसके ऊपर कबाब रख देंगे, शामी कबाब। आप चाहें तो आप एक से ज़्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन इतना आप रखिए कि इसको हमने बंद भी करना है रैप को, ताकि अच्छे से बंद हो जाए इजीली। तो मैं डेढ़ शामी कबाब इसके ऊपर रखूँगी और अभी हम इसके ऊपर टोमेटो केचप लगा देते हैं। जितनी आपको लगानी हो अपनी चॉइस के मुताबिक आप लगा दीजिए। तो चलिए ये लगा दिया मैंने। अभी इसके ऊपर टोमेटो के स्लाइसेस रखेंगे। तो ये टोमेटो के स्लाइसेस, दो स्लाइसेस मैं रख रही हूँ इसके ऊपर। कुकम्बर के स्लाइसेस इसके ऊपर रख देंगे। अभी इसको क्लोज़ कर लेते हैं अच्छे से। तो क्लोज़ करने के लिए सबसे पहले हम ये नीचे का पोर्शन उठा के इसको करेंगे और फिर जो साइड्स हैं इसकी, इसको बिल्कुल इस तरह से, बिल्कुल इस तरह से इसको क्लोज़ करेंगे। ये ये शेप आनी चाहिए। और अभी इसको सिक्योर करने के लिए कोई सा भी वैक्स पेपर, बेकिंग पेपर या पार्चमेंट पेपर आप ले लीजिए, उसके साथ हम इसको रैप कर देंगे। तो मैं यहाँ पे ये पेपर एक ले रही हूँ और इसके साथ मैं इसको रैप कर दूँगी इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से हम इसको रैप कर देंगे। इसको सिक्योर करने के लिए आप थोड़ी सी टेप भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं टेप लगा दूँगी और ये देखिए, ये बहुत अच्छे से रैप हो गया है। और अभी इसको मज़ीद सिक्योर करने के लिए हम एक थ्रेड यूज़ करेंगे। तो कोई सा भी थ्रेड आप ले लीजिए। तो यहाँ पे मैं ये थ्रेड यूज़ कर रही हूँ और इसको इस तरह से रखते हुए तो इसको थ्रेड जो है वो अच्छे से टाई कर देंगे, एक अच्छी सी नॉट लगा देंगे। तो ये देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। तो ये देखिए, ये हमारा एक Tortilla wrap बिल्कुल बन के रेडी है। बिल्कुल इसी तरह से मैं बाकी के सारे बना लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ उनकी फ़ाइनल लुक।